ब्रेक के बाद आपका स्वागत आप देख रहे हैं नाय सवेरा नाय सवेरा में आगे बढ़ते हुए अब बात कर लेते हैं कॉलकाता में 8 से 9 अगस्त के बीच वे जूनिया ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और मर्डर मामले की जिसके कारण आज भी गुस्से की आख से जु पधा और तमाम इससे जुड़ी जो दरूरी सेवाएं हैं वो पहले की तरह मरीदों के लिए बाहाल मिलेंगी सुप्रीम कोट के ओर से डॉक्टरों की सुरक्षा पर चृता जताने और भविश्य के लिए किये गए उपायों के बाद ये तेमाना जा रहा है कि अब को एम्स, आरेमल सहित, दूसरे अस्पतालों के रेजिदेंट डॉक्टर असोसियेशन की बैठक हुई और हरताल खत्म करने का फैसला लिया गया रेजिदेंट डॉक्टरों के संगठर ने उमीद जताई है कि कोट के आदेश पर सुरक्षा की विवस्था होगी वहीं बात करते हैं बश्थ्विम बंगाल के जहां डॉक्टरों की हरताल जारी है कॉलकता रेप और मर्डर केस को लेकर CBI सच का पता लगाने के लिए जूटी हुई है वहीं CBI टीम ने कि अगर बात करें तो आज जो जूनिय डॉक्टर्स हैं उनका जो प्रतिधी मंडल है वो CBI से मुलाकात कर सकता है और इस मामले में आरजी कर मेडिकल कॉलेज के पूर्वर प्रचारे यानि के पूर्व प्रिंसिपल संदीब घोश की मुश्किलें बढ़ने वाली है CBI आज संदीब घोश का पॉलिग्राफ टेस्ट करा सकती है सियालदे कोट ने CBI को पॉलिग्राफ टेस्ट कराने की मन्जूरी दे दी है CBI इस मामले में संदीब घोश के रावा चार ट्रेनी डॉक्टर्स का पॉलिग्राफ टेस्ट कराएगी इससे पहले CBI संदीब घोश से कई दौर की पूछताच कर चुकी है आपको बताएं कि CBI संदीब घोश से अब तक करीब 88 घंटे की पूछताच कर चुकी है वह इस मामले के मुख्य आरोपी संजे रोई के पॉलिग्राफ टेस्ट की अनुमती CBI को पहले ही मिल चुकी है और इस बड़े और बहुत एहम मुद्दे पर कॉलकता से हमारे समवादाता प्रसंद जी चुरगा है प्रसंद जी सूपरभात आपको सवाल पहला यही की पॉलिग्राफ टेस्ट जो बहुत एहम माना जा रहा है इस केस में कई ऐसे राज और ऐसी कई कडियों को जोडने के लिए संजे रोई के लिए पहले ही CBI के पास अनुमती है आज उन चार डॉक्टर्स जुनके साथ पिड़ता ने जब यह घटना घटित हुई उससे पहले खाना खाया और साथी साथ जो पूर प्रचारे हैं उनका भी पॉलिग्राफ टेस्ट करवाने के रूमती मिल जो कि आज हो सकता है आखिरकार जब इसकी कोट में सुविकृती नहीं होती है तो किस तरह से पॉलिग्राफ टेस्ट ऐसे मामलों में बहुत मददकार साबित होता है प्रसुंचीत पॉलिग्राफ टेस्ट कर सकते हैं यह पॉलिग्राफ टेस्ट के तरूप क्योंकि CBI का कहना है कि पिछले साथ-ाथ-डीनों में जो कुछ भी पूछता जाए उससे CBI को लगने लगा कि कई न कई किसी न किसी जगा पर यह संदीब घोष CBI को गुम्रा करने की पूरे तैका को गुम्रा करने की कोशिश में है इसलिए फॉलिग्राफ टेस्ट जरूरी हो गया है और बाकी जो चार जूनियर डॉक्टर का भी और संजय राय का भी पॉलिग्राफ टेस्ट का जो अनुमती है वो लेकर रख्ट है CBI क्योंकि CBI का कहना है कि इस बयान को मेल करके दिखना जरूरी है कि उस रात एक्जाक्ली हो गया था क्योंकि वैसे ही आपको पता है आचल की कल CBI ने जो रिपोर्ट सुप्रिम कोर्ट की समने पेश किये उसमें ये सीधी तरह से बताया गया कि उनको ये जाज की जिम्मेदारी पांचवा दिन मिला था और पहले ये पांच दिन नौ तारीक से पांच दिन जो सबुतों के साथ चेर चाड और क्राइम कीन के साथ चेर चार ओकर दिया था इसलिए एक चुनोती है कि किस तरह से वो च रुक करें और जो जिम्मेदार लोग है वो समछ भोल रहा है कि जूट भोल रहा है इसकी बारे में साइटिफिकली पता इसलिए पॉलिग्राफ टेस्ट की और सुप्रीम कोट की तरफ से भी बताया गया था कि पॉलिग्राफ टेस्ट की बारे में जो कुछ भी डिसिशन लेना है वो सुक्रुबार का मतलब आज तक लिया जाए तो इसलिए कल ही तूरंट CBI की तरफ से जो कुछ कारवाई करना यह पर सियल्दा कोट की तायरे में सब कुछ है तो वहां पर पहुंचकर CBI की तरफ से यह अनुमोती लिया गया है यह पूरे पूरे तहकिकात में एक काफी मजबूत कदम हो सकता यह CBI का मानना है आचल जी प्रसंजीत इसके साथ प्रसंजीत अगर इस मामले की बात करे तो सि प्यासत भी गरम है क्योंकि यह वही ममता बैनर जी है जिन्होंने 1992 में एक महिला के साथ यौन उत्पिडन की आवाज उठाई थी और आप 32 साल बाद एक विभत्स घटना ऐसी हुई है जूनियर ट्रेनी डॉक्टर के साथ जिसके बाद उनके 13 साल के राजनितिक सफर पर मा के पास ब्रे मंत्राले भी है कल सुप्रिम कोट ने कॉलकता पूलिस को फटकार लगाई है कि 30 साल के करियर में उन्हों ने इस तरीके के इलापर वाही नहीं देखी हाँ देखे पस्ची मंगाल में जो गुस्टा डॉक्टर के बीच और सारे समाज के बीच उसका कारांत यही है पहले दिन से पस्ची मंगाल से यह आवाज उठाया गया कि जो कुछ भी हुआ है आप इसे दबाने की क्यों कोशिश कर रहा है तो यह सवाल का जवाब अभी भी ना डॉक्टर को मिला अभी भी ना बंगाल की जो माता है उनको मिला ना बेटियों को मिला इसलिए ना पूरे देश में जो कुछ भी हुआ है मतलब डॉक्टर काम पे लोट रहे हैं ये जरूरी है मरीज का जो तकलीफ है इसकी बारे में सोचना जरूरी है लेकिन पच्चिम बंगाल में स्थीती सामान न करना ये एक ऐसी चुनावती है क्योंकि पूरे एक point of no return में है क्योंकि यहां की डॉक्टर का जो psychiatrist है भावना और आचल आप दोनों को ही मैं बताना चाहूंगा कि यहां पे जो psychiatrist है उनका कहना है कि यह जो नौ तारीक की घटना है लोगों को जब पता चला उसके बाद से महिलाओं के बीच पेटियों के बीच एक ट्रॉमा जैसे सिती है क्योंकि यहां के लोग काफी नजदीक से पूरे घटना करम को देखे हैं और वह कहना नहीं चाहिए लेकिन काफी सारे लोगों की सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म पर प्योडिता की कुछ कर्दे में पहुच गया थे जिसको डिलिट करना जरूरी था या फरोड नहीं करना सब्सक्राइब गाँ था लेकिन पहुच गया है तो साइक्याट्रिस्ट बंगाल में घातर से इंक मरीज उनके पास पहुच रहा है कि यह जो घटना और लोगों की दिमाग में महिलाओं के गिमाग में ट्रॉमाय जैसे पैनिक और शीकर संग्दीर कर संग्यान शुकर संग जहां गोश बाबू को कई अगर समाचार पत्रों की बात कही जाए तो उन्हें लाशो को सवधागर का गया यानिकि उनका जो पिछला इतियास है वो बिल्कुल स्याह है संजर रोय मानसिक विकृती के तौर पर उसकी भी कई परिचे जो साइकाइट्रिस उससे डील कर रहे हैं वो सामने आ रहे हैं ऐसे में अब इस केस के लिए सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट क्या हो सकता है तार्निंग पॉइंट ये पॉलिग्राफ टेस्टी है क्योंकि जिस तरह से सबूत मिटाया गया जिस तरह से जगा के साथ छेड़ छड़ किया गया है इसमें चाहे आप कितना बड़ा भी जिसके कहता है डिटेक्टीव हो ना क्यों आपके लिए एक चुनो होती है और इस तर्निंग पॉइंट के लिए डॉक्टर इंतिजार कर रहा है कि पॉलिग्राफ टेस्ट को और वहां से कुछ निकाल के आए और ये पता चले कि यहां पर मांग एक ही है जस्तिस की चाहत क्योंकि पहले जो पुलिस ने संजय राय को ग्रसार करके रखे ते उसके आगे कुछ डेवलप्मेंट है तैकिकात का इसका कोई भी अंदाजा डॉक्टर को ने मिल रहा है ना समाज को मिल रहा है इसलिए इस पॉलिग्राफ टेस्ट की तरफ पूरे बंगाल की निगायटी की हुई है कि पॉलिग्राफ टेस्ट हो उससे पुछ निकाल के आए और लोगों को पता चले कि आटर नौत आरी की बीच उस रात को एक्जैक्ली हुआ क्या था इस बरवर प्रसंजीत तो सीब्या फिलाल तो 88 घंटे संदीब घोष से पूछ से पूछ साच कर चुकी है और अब पॉलिग्राफ टेस्ट पर सबके निगाहे हैं कि पॉलिग्राफ टेस्ट में सच और जूट क्या है वह साफ निकल कर आए का और कडियां मिलती हुई बंती हुई नज में एक रोश और विरोध का महौल पैदा किया लेकिन उससे कई ऐसे सवाल हैं जो खड़े होते हैं जुनका जवाब आज सब ही माग रहे हैं